खिचड़ी सरकार बनेगी तो क्या आपको लगता है कि Nitish Kumar उसके नेता हो सकते हैं? ये बात ध्यान में रखते हुए कि उन पर भाई भतीजावाद का कोई आरोप नहीं है, उन पर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं हैं, खुद बीजेपी के नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस में मान चुके हैं कि वो बहुत मेहनत करते हैं, बड़े एफिशिएंट हैं, अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं।
देखिए, एक बात सुनिए, नहीं तो वो तो भाजपा वालों को बोलना पड़ेगा ना। जब आप एक पलंग पर एक साथ सो रहे थे तो बोलना ही पड़ेगा, उनको तो बोलना ही पड़ेगा। वो कैसा बोलेंगे उनको बुरा? आप ये, मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि शहजादे के लिए, नीतीश के लिए, चाचा के लिए, दीदी के लिए तो आप सरकार नहीं बनाना चाहिए। सरकार बननी चाहिए देश के लिए, देश के जनता के लिए। वैसे तो आरोप के चंद्रशेखर राव पर भी कुछ नहीं है, कोई आरोप नहीं उन पर भी।
तो आप क्या चाह रहे हैं कि चंद्रशेखर राव बनने चाहिए प्रधानमंत्री?
नहीं नहीं, आप जब कह रहे हैं कि आरोप, भाई Nitish Kumar के ऊपर सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क तो उनकी आ, बोलते ना कि मिजाज में ठहराव है या नहीं है, उनका आप देख लीजिए।
आप?
जॉर्ज साहब के साथ थे, फिर उन्होंने माने शुरू में लालू जी के साथ थे, फिर जॉर्ज साहब, फिर अटल बिहारी वाजपेयी, गोधरा हुआ, गुजरात हुआ, तो ये तो उनका, ये भी तो सामने है ना, हर चीज़ को सामने रखना पड़ेगा। और फिर आप जितने भी लोग, जो लोग दावेदारी आज पेश कर रहे हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में क्या रिकॉर्ड है उनका देख लीजिए। यूएपी आया तो कांग्रेस ने यूएपी के अमेंडमेंट को सपोर्ट कर दिया। अब यूएपीए में जेल में कौन बैठा है? कोई कांग्रेसी बैठा है, कोई नीतीश के पार्टी का बैठा है, मुसलमान, दलित, आदिवासी और जो डिसेंटर्स हैं वो बैठे हुए हैं।